नमस्कार दोस्तों, जय माता दी। आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल में। दोस्तों, आप सभी को ये बात बताना चाहूँगी कि आप बहुत समय से ऐसी चीज़ों के लिए तत्पर हैं जो चीज़ें दोस्तों आपको नहीं मिल पा रही थी, अब आपको वो मिलने वाली हैं और आने वाले अगले दो दिनों के भीतर आपके जीवन में कुछ नए और बड़े परिवर्तन होने वाले हैं। इसलिए आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें ताकि हर प्रकार की जानकारी आपको समय समय पर प्राप्त हो सके। और दोस्तों, इसमें हम ये भी जानेंगे कि शिव शंकर की कृपा से कैसे आपके जीवन में बड़े बदलाव हो रहे हैं और माता रानी की भी सीधी कृपा आपके ऊपर है। इसलिए आपसे हाथ जोड़कर निवेदन है कि आज की इस वीडियो को आप शुरू से लेकर अंत तक देखें। याद रखें, आपकी कुंडली में बड़े परिवर्तन के योग हैं। माता रानी के आशीर्वाद से आपके जीवन काल में इस समय जो बड़ी घटनाएं घटित होने वाली हैं, जानने के बाद में आपके भी अब होश उड़ने वाले हैं और आप भी कहेंगे कि हमारी किस्मत को आखिरकार ये क्या हो गया है, क्योंकि बात ही कुछ ऐसी है जो आपके जीवन को पूरी तरह से बदलने की बात करने वाली है। दोस्तों, आप सभी को ये बात बता दूं, इस समय आप लोगों को ये भी बता दूं कि माता रानी की कृपा से बहुत सारे परिवर्तन इस समय आपको धन लाभ की प्राप्ति होने वाली है, क्योंकि दोस्तों माता रानी की कृपा अब आपके ऊपर बन रही है और आपके लिए बड़े और नए संकेत भेजे हैं। याद रखें कि बिल्कुल भी आप वीडियो को मिस करने की गलती ना करें। दोस्तों, आपको बता दें कि आप लोगों के जीवन में जो ये बदलाव हैं, बड़ी खुशखबरियां मिलने वाली हैं, ये आपके लिए बहुत खास रहने वाली है। दोस्तों, इसके साथ ही साथ ये भी बता दूं, ये खुशखबरी सुनने के बाद में आपके जीवन में बड़ी खलबली होने वाली है, क्योंकि ये जो दो दिन हैं ये आपके लिए बहुत ही खास और बड़ी ही उपलब्धियां लेकर आने वाले हैं। बस आपको ये जानना है कि ऐसी खुशखबरी पाने के लिए आपको कौन सी सावधानियां और इन दो दिनों में दोस्तों आपके जीवन में कुछ खास परिवर्तन नजर आने वाले हैं। लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अगर आपने अभी तक कमेंट बॉक्स में सच्ची श्रद्धा से जय माता दी नहीं लिखा है तो जल्दी से जय माता दी ज़रूर लिखें। दोस्तों, आपको बता दें, व्यवसायिक जीवन में नए परिवर्तन हैं, बड़ी खुशखबरियां आपका इंतज़ार कर रही हैं। इसके साथ ही साथ आप सभी को ये भी बता दें कि आज की इस वीडियो में कुछ बड़े परिवर्तन हैं जो आपको सावधानी के तौर पर रखने हैं, जो आपको इन दिनों में खास रखने चाहिए। बदलती परिस्थिति में सुधार नजर आएगा। इस समय आप किसी धार्मिक स्थान पर जाने की सोच सकते हैं जो आपके लिए अच्छा रहेगा। इसके साथ ही साथ आपके लिए समय लाभदायक है। भाग्य के भी दृष्टिकोण से आप वह सब कुछ पा सकते हैं जिसकी आपके पास अब तक कमी थी। मित्रों के साथ किसी मांगलिक कार्य में सम्मिलित होंगे। आपकी किसी इच्छा की पूर्ति होने से खुशी होगी। आध्यात्मिक कार्य में बढ़ चढ़कर हिस्सा लेंगे। आपको दोस्तों अधिक स्रोत मिलेंगे। नए रिश्तों में आप लोगों को अच्छा समय व्यतीत करने का मौका मिलेगा। दोस्तों, शुभ सूचना लेकर ये समय आने वाला है। कार्य क्षेत्र में मन मुताबिक कार्य मिलेगा।
आपके मन की इच्छा की पूर्ति होगी, जो आप लोगों को शुभ फल की प्राप्ति कराएगी और आपने जो भी मनोकामना मांगी है वह इन दिनों में अब आप लोगों के लिए पूरी होने वाली है। याद रखें कि व्यक्ति जब कुछ करने की सोचता है तो वो सुखों की अधिक कामों में लिप्त होने लग जाता है, यानी कि वह डूबने लग जाता है। याद रखें, यही चीज़ वासना का रूप ले लेती है। तो इन चीज़ों से आपको थोड़ा बचकर रहने की आवश्यकता है, तभी आप अपने कार्य अच्छे ढंग से कर पाएंगे। दोस्तों, आप लोगों को दिए गए हर कार्य में सफलता मिल सकती है, दो गुना लाभ मिल सकता है, इसलिए आप हर कार्य की तरफ से कार्य रखते रहे। आपको दोस्तों जो सफलता मिलेगी वह आप लोगों के लिए बहुत खास रहेगी, बहुत महत्वपूर्ण रहेगी। आप लोगों को इसका उत्तम लाभ मिलने वाला है। याद रखें, गलत काम करने की कोशिश ना करें, दूसरों की देखा देखी में कोई बड़ा काम ऐसा ना करें जिसमें आप लोगों का नुकसान हो सकता है। अपने घर वालों से आप जितना झूठ ना बोलें उतना आप लोगों के लिए बेहतर रहेगा। याद रखिएगा, आप अपने जीवन में जब कोई भी ऐसा गलत काम करते हैं जो आपके परिवार की मर्ज़ी के खिलाफ होता है तो वह आप लोगों के भविष्य के लिए बहुत घातक साबित हो सकता है। और ऐसे मित्रों से दूर रहें जो आपके सामने आपकी तारीफ कर आपके पीछे बुराई करने की क्षमता रखते हैं। दोस्तों, इसलिए आपसे बस यही कहना चाहेंगे कि आप कर्म तो करिए, लेकिन फल की चिंता मत करिए, क्योंकि ईश्वर उसे फल अवश्य देता है जो अपने कर्म पर निर्भर रहता है, ना कि उसे जो सिर्फ भाग्य की टालम टोली कर कर अपने भाग्य को ही कोसता रहता है। दोस्तों, किसी ने क्या खूब कहा है, जीवन के सच्चे साथी केवल दो ही होते हैं। जी हाँ दोस्तों, एक अपना किया हुआ कर्म और दूसरा परमात्मा। शेष तो सिर्फ यही है और दोस्तों केवल यही बिछड़ जाएंगे, क्योंकि मनुष्य के जीवन का एकमात्र सत्य है और वह है केवल नित्य, जिसमें मनुष्य ने इस दुनिया में जन्म लिया है तो उसे एक दिन इस संसार को छोड़कर जाना ही पड़ेगा। मनुष्य को मृत्यु से कभी भी भयभीत नहीं होना चाहिए। मृत्यु जीवन का अटल सच्चाई है। मृत्यु के प्रति भय है मनुष्य के वर्तमान खुशियों को भी ये चीज़ खराब कर देती है, इसीलिए मन में किसी भी तरह का डर नहीं रखना चाहिए। दोस्तों, इसके साथ ही साथ आप सभी को बता दें कि किसी दुख झटके या फिर अपमान के कारण आज आप लोग थोड़ा लो महसूस कर सकते हैं, लेकिन आपकी मोहब्बत आप लोगों को सब कुछ भुला देगी। अपने प्रेमी के प्रति आप अपनी जिम्मेदारियों को पूरी तरह से निभाएं और उन्हें शिकायत का बिल्कुल भी मौका ना दें। इसके बाद ही आप यौन सुख या फिर अंतरंगता को एंजॉय कर सकते हैं। जीवन की बोरियत को दूर करने के लिए आज आप कुछ खास प्रोग्राम बना सकते हैं। अपने कामों से दूर रहकर दोस्तों किसी काम को करने की कोशिश ना करें। याद रखें कि जीवन भर के लिए कुछ यादगार पलों को आप अपने दिल में समेट लीजिए। सांसारिक जीवन के कार्यों के लिए आप अपने पार्टनर पर पूरी तरह से भरोसा कर सकते हैं। दोस्तों, उस पर संदेह बिल्कुल भी ना करें। इसके साथ ही साथ आपको बता दें आपको अनुभव से काफ़ी कुछ सीखने को मिल सकता है, जबकि के अभिमान से आप लोगों को कुछ भी नहीं मिलेगा। अब बात करते हैं दोस्तों आपके लव लाइफ के बारे में, प्रेम जीवन कैसा रहेगा, आइए जानते हैं। तो दोस्तों, अब आपका दिमाग पहले से अधिक शांत है और आप एक बात नए सिरे से उस गुलाब के रंग जैसे पंखुड़ी वाली लड़की को ढूंढने के लिए तैयार हैं। दोस्तों, अब की बार आप लोगों को अनिश्चितता की भावना से बचने की आवश्यकता है, जो हर बार आप लोगों के जोश को बैठा देती है। दोस्तों, याद रखें, प्यार के हरियाली बाग में आप आराम से चलिए और अब की बार आप निराश नहीं होंगे और प्यार की इस आशियानी से खुशी से रह पाएंगे। अब बात करते हैं आपके व्यवहारिक जीवन के बारे में। बच्चों पर इस चीज़ की नज़र रखें कि वो किसी गलत संगति में ना पड़े। अपने पढ़ाई के प्रति थोड़ा सजग रहने की आवश्यकता है। यदि आप उन पर ज़्यादा टाइटपन दिखाएंगे तो वह आपसे झगड़ा या फिर बात छुपाने जैसी गलतियां कर सकते हैं, इसलिए आप उनके दोस्त बनने की कोशिश करें। इसके साथ ही साथ दोस्तों, संतान पक्ष की तरफ से कुछ नई उपलब्धियां मिल सकती हैं जो आपका मान सम्मान और प्रतिष्ठा बढ़ाने में सहायक होंगी। तो दोस्तों, आशा करते हैं कि आज का राशिफल आपको पसंद आया होगा। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, अपने दोस्तों के साथ इसे शेयर करिएगा। अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर दबा दें और अंत तक जुड़े रहने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद।